सो हे एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस, इस वीडियो में मैं क्या बात करने जा रहा हूँ कि यार एक्चुअली में आप लोग Trading करके करोड़पति बन सकते हो या नहीं, ठीक है। जैसे आप जॉब का सोचते हो कि यार ऐसा हो जाएगा, कोई बहुत बड़े बिजनेस का सोचते हो कि यार पैसे बना लेंगे, क्या आप Trading करके करोड़पति बन सकते हो या नहीं, हम लोग इस बारे में आज बात करेंगे, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप लोग नए हो बिल्कुल भी Trading में और आपको ऐसा लगता है कि यार Trading करके हम करोड़पति बनना चाहते हैं, क्यों बनना चाहते हैं? क्योंकि यार सिंपल सा काम है, हमें सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप के सामने बैठना पड़ता है और Trading करना पड़ता है। आपने लाइफ देखी होगी ट्रेडर्स की कि ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा। सो आपको ही मन में आया होगा कि यार अपन करोड़पति बन सकते हैं, एकदम खूब पैसे बना सकते हैं। तो इस चीज़ में सच्चाई भी है और इस चीज़ में बहुत ज़्यादा झूठ भी है। मैं आपको ये क्यों एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, क्योंकि देखो हमेशा एक चीज़ याद रखना जो आप लोग को काम देगी, मैं बताता हूँ। कोई भी काम जो आप करते हो, कोई भी काम, कोई भी जॉब, कोई भी बिजनेस, उसमें एक सर्टेन पॉइंट ऑफ रिस्क होता है, ठीक है। जॉब करने वालों के पास क्या रिस्क नहीं होता? बिल्कुल होता है। देखो जॉब करने वाले किसी कंपनी में ही रिस्क काम करते हैं, ठीक है। और जॉब करने वाले जो है कभी भी बाहर जा सकते हैं अगर वो अच्छे से काम ना करें, वो भी एक रिस्क होता है। बिजनेस करने में आपके पैसे डूबने का रिस्क होते हैं, उसी तरीके से Trading करने में भी एक रिस्क होता है। ओके, वो रिस्क क्या है मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। देखो मान लो आप एक स्टूडेंट हो जो कॉलेज में पढ़ते हो, जो कि मुझे देख रहे होगे जो भी, तो आप लोग को यही लग रहा होगा कि यार आ, हाँ ये बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं। मोस्टली लोग जो है कॉलेज में पढ़ते होंगे, आप लोग की एज कम होगी, अठारह से बाईस के बीच होगी, ठीक है। सो आप कॉलेज में पढ़ते हो, आपको लगभग ज़ीरो नॉलेज है Trading का। अब आप लोग क्या चाहते हो कि यार हम साइड इनकम क्रिएट कर लें, किससे? Trading से। जैसे बहुत सारे लोग हैं जो मेरे पास भी आते हैं, बहुत सारे लोग पूछते हैं डाउट कि सर आ, हम लोग कॉलेज में हैं, हमको साइड इनकम क्रिएट करनी है, एक पैसा बनाने का एक तरीका चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोग अगर ये सोच रहे हो कि साइड इनकम क्रिएट करने के लिए आप Trading करोगे तो आप लोग सबसे ज़्यादा गलत सोच रहे हो। Trading one of the most hardest jobs है। क्यों बोल रहा हूँ मैं ऐसा? देखो अभी आप मेरी वीडियोस देखोगे, ऐड चलेंगे, मे बी मुझे कुछ पैसे मिल सकते हैं, तो मेरे Trading के ही वीडियोस है। ये बात मैं बोल रहा हूँ ना कि Trading हार्ड है तो मे बी कुछ लोग छोड़ के चले जाएँ, लेकिन मैं ये इसलिए कहना चाह रहा हूँ आप लोग से क्योंकि Trading को सब लोग बहुत ईजी समझते हैं। देखो Trading में क्या है ना, साइकोलॉजिकल खेल बहुत ज़्यादा है, साइकोलॉजी का खेल सबसे ज़्यादा है, है ना। और साइकोलॉजी को कंट्रोल करना ही सबसे बड़ी और सबसे हार्डेस्ट चीज़ होती है दुनिया में। खुद को कंट्रोल करना, साइकोलॉजी को कंट्रोल करना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सबसे ज़्यादा हार्ड होता है। और Trading में सबसे ज़्यादा लोग फेल इसलिए होते हैं क्योंकि वो अपनी साइकोलॉजी को कभी कंट्रोल नहीं कर पाते। तो मैंने ये चीज़ देखी है, 99% लोग जो Trading करते हैं, जैसे आपको पता नहीं होगा, देखो 99% लोग जो Trading करते हैं ना, उनमें से करीब 100 में से 95% लॉस करते हैं, ठीक है। और इसका रीज़न क्या रहता है कि वो लॉस करते हैं, क्योंकि भाई Trading स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको कोई भी एक ऐप इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है, डायरेक्टली पैसे ऐड करना है, बाइंग सेलिंग वीडियो देख लेना है, हो गया, आप Trading स्टार्ट कर दिए। बट स्पेसिफिकली आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि यार एक्चुअली में आप तो इससे पैसे कमा रहे हो। अब मैंने कॉलेज का एग्जाम्पल क्यों दिया, क्योंकि देखो लोग Trading में फेल क्यों होते हैं? क्योंकि इनफ पैसा और इनफ टाइम, ये दोनों चीज़ों में से एक भी चीज़ अच्छे से नहीं देना चाहते। अब पैसा और टाइम कैसे देना है मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप कॉलेज, कॉलेज जाते हो, एक बंदा जो कॉलेज जा रहा है उसको चार साल लगेंगे डिग्री करने के लिए। अब चार साल लगेंगे डिग्री करने के लिए, साथ में उसको कॉलेज की फ़ीस देनी पड़ेगी, ओके, क्योंकि उसको डिग्री चाहिए। अब इन दोनों चीज़ से क्या होगा, ठीक है, आपने फ़ीस दी पहला, दूसरा आपने क्या किया, आपने चार साल का वक्त दिया, ठीक है। अब फ़ीस आप कुछ भी ले सकते हो, चार लाख पाँच लाख जितनी भी लगती हो भाई, कॉलेजेस के ऊपर डिपेंड है। उसके बाद आपका महीने का खर्चा, ठीक है, जो आप लगा रहे हो, और भी जितने भी एक्सपेंसेस है आप सब ऐड कर लो। ये सब आप क्यों कर रहे हो कि आपको एंड में क्या मिलेगी, एक डिग्री मिलेगी। डिग्री से क्या होगा, एक जॉब मिलेगी। जॉब से क्या होगा, एक पैसा मिलेगा, पैसा, पैसा मिलेगा, जॉब से आपको सैलरी मिलेगी। तो यार Trading भी आपको पैसा देता है, ठीक है। और क्योंकि Trading भी आपको पैसा देता है तो यहाँ पे आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि टाइम और पैसा यहाँ पे भी लगाना पड़ेगा। जैसे कि फाइव थाउजेंड का लॉस हो गया किसी का, सो बार बार हर जगह बोलने लगते हो कि यार मेरा पाँच हज़ार का लॉस हो गया, फिर आप किसी और के पास जाओगे भाई तू Trading मत करना पाँच हज़ार का लॉस हो जाएगा। ये चीज़ें हर कोई करता है। तो देखो आपको ये चीज़ें नहीं करनी है, क्योंकि वो लोग जो एकदम फेल हो चुके हैं Trading में ना, वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने कभी भी टाइम और पैसा नहीं दिया Trading को, ठीक है। और जो पाँच परसेंट लोग जो सक्सेसफुल हैं वो लोग क्यों, क्योंकि वो इसको एज अ करियर लेके चलते हैं, वो ये चीज़ समझते हैं कि इसको इनफ टाइम देना पड़ेगा सीखने के लिए और इनफ पैसा लगाना पड़ेगा, तब जा कर के हम इस स्किल सेट को सीख सकते हैं। मैं ये सारी बातें आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोग गुमराह ना हो जाओ, ठीक है। और अगर Trading सीखना चाहते हो, काम करना चाहते हो, तो आप लोग क्या कर सको, आप लोग ईजिली, ईजिली इस चीज़ को समझ सको कि टाइम और पैसा जो सबसे वैल्यूएबल चीज़ होती है कि इंसान की ज़िंदगी में, वो यहाँ पे यूज़ होनी होती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को क्या बताना चाह रहा हूँ कि क्या आप करोड़पति बन सकते हो या नहीं, ठीक है। तो देखो Trading से करोड़पति और करोड़पति, ये दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। कभी भी इसको सेम लेकर के मत चलो, ठीक है। आप सीधे सीधे किन के पास जाओ जो एक्चुअल में करोड़पति, तो जो लोग एक्चुअल में करोड़पति होते हैं उनका एक ही मेजर पार्ट होता है, आप लोग हमेशा याद रखना कि उनकी एक सोर्स ऑफ इनकम नहीं होती, उनकी मेजर सोर्सेज ऑफ इनकम होती है, ठीक है। सो वो लोग जो Trading में सक्सेसफुल बनते हैं ना, जैसे मैं भी हूँ और भी जितने भी लोग हैं जो प्रॉफिट बनाते हैं, ये वो हम सभी लोगों के पास साइड इनकम होती है, और साइड इनकम अगर हम नहीं क्रिएट करेंगे तो हम फेल हो जाएंगे। करोड़पति बनने के लिए आपके पास एक से ज़्यादा इनकम होनी चाहिए, और अगर आपके पास एक से ज़्यादा इनकम नहीं है तो I don't think so कि आप करोड़पति बन सकते हो। आप Trading से बोलो, आप बिजनेस से बोलो, आप गाना गा के बोलो, आप डांस के, जो कोई भी हो, आपको साइड इनकम क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो Trading से क्या आप करोड़पति बन सकते हो? नहीं। ओनली Trading अगर आप चाहते हो कि यार सिर्फ Trading करूं और करोड़पति बनूं, तो आप नहीं कर सकते। इसका एक स्पेसिफिक रीज़न है, क्योंकि जब आप Trading स्टार्ट करते हो सब लोग समझना ये पॉइंट जो है ना, इसको जो Trading में नए हो ना, इस पॉइंट को बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनना। जब आप Trading स्टार्ट करते हो तो Trading में क्या सीन है कि आपको सीखने के लिए भी पैसा लगाना पड़ता है, और पैसा जब आप लगाओगे ना तो सीखते वक्त ही लॉस होगा। तो जो इंसान ये समझ जाएगा कि मैं अपने सीखने के दिनों में कम लॉस करूँ, वो इंसान प्रॉफिटेबल जब बन जाएगा ना तो वो जल्दी ज़्यादा आगे बढ़ेगा। क्योंकि मान लो मैंने पाँच लाख दस लाख का लॉस कर दिया सीखने के पीरियड में, मतलब मुझे आती नहीं है Trading, मैंने पाँच लाख दस लाख ऐड कर दिया, तो वहाँ पे मेरे को लॉस हो गया। अब जब मैं वापस से प्रॉफिटेबल बन गया, बहुत मेहनत किया, मैं बहुत अच्छे से चीज़ों को समझा और मैं प्रॉफिटेबल बन गया, तो वहाँ पे क्या सीन हुआ कि यार वहाँ पे अब मेरे को आता है प्रॉफिट बनाते, लेकिन अब मेरे पास सामने दस लाख रुपए का नुकसान दिख रहा है, तो मुझे ज़्यादा टाइम लगेगा रिकवर करने में। लेकिन अगर मैं एक ऐसा पर्सन हूँ जिसने कम लॉस किया है, ठीक है, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख तक का किया है, तो जब मैं सक्सेसफुल बन जाऊँगा, जब मैं प्रॉफिटेबल बन जाऊँगा, जब मैं Trading सीख जाऊँगा, मुझे स्ट्रेटजी आने लगेगी, तो वहाँ पर मुझे कम टाइम लगेगा। तो इस एरिया पे जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग चाहते हो Trading से सक्सेसफुल बनना, Trading से करोड़पति बनना, तो आपको ऐसे सोर्सेज ऑफ इनकम भी क्रिएट करने पड़ेंगे जो आपको रेगुलर पैसा देता हो। सो मोस्टली जो लोग कहते हैं हम ट्रेडर्स की साइड इनकम क्या होती है, तो जो भी आप कहते हो कोर्सेज सेल करना, ठीक है, ये यूट्यूब से जो अर्निंग आती है वो है ना, ये मेजर पार्ट नहीं होता, बट फिर भी एक पार्ट होता है इनकम का जो हम लोगों को हेल्प करता है। इमेजिन मैं दस लाख से Trade कर रहा हूँ और मैं पचास हज़ार का रिस्क ले रहा हूँ किसी एक Trade में, तो वहाँ पे मैं तभी ले रहा हूँ ये रिस्क जब मेरे पास इनफ सोर्सेज ऑफ इनकम है जो मुझे सपोर्ट करती है मेरे लॉसेस होने के बाद। अगर मैं पचास हज़ार का रिस्क लेने को तैयार हूँ तो बैकअप में ज़रूर कोई इनकम मैं क्रिएट करके रखा हूँ कि जो मुझे पैसा दे रही हो ताकि मैं रिकवर कर सकूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग भी करके देखो। और जितने भी लोग कहते हैं यार, ट्रेडर्स जो है कोर्स सेल करते हैं, मैं कहता हूँ आप कोर्स सेल करके भी देखो, आपको एक्चुअल में पता चल जाएगा कि मतलब क्या आटे दाल का भाव है। जितने भी लोग मेरी वीडियो को सुन रहे हो, मैं जानता हूँ बहुत लोग कम-, कमेंट भी करोगे, बट ठीक है, आप एक बार खुद से सेल करके दिखाओ तो आपको समझ में आ जाएगा। सोचो ना, एक पर्सन जिसको आप वीडियो में देख रहे हो और आप उसको पाँच सौ छः सौ रुपये का पेमेंट कर दो, इमेजिन पाँच सौ छः सौ का कोर्स अगर आप बाई कर रहे हो, चार हज़ार पाँच हज़ार क्या पचास हज़ार भी लोग पे करते हैं, बट पाँच सौ छः सौ भी मैं पर्सनली किसी एक रैंडम बंदे को जिसको मैंने वीडियो में देखा है, मैं कभी उसको पेमेंट करूँगा ही नहीं, ठीक है। आप तभी करते होगे ना जब आप उसके अंदर कोई क्वालिटी, कोई स्किल सेट देखे होगे, ठीक है। सो लोग पे ज़रूर करते हैं, ओके, बट तभी कर पाते हैं जब आप उस बंदे के अंदर कोई क्वालिटी देखे होगे। सो Trading से करोड़पति बनने के लिए आपको अपने अंदर different type of skill set को ऐड करना पड़ेगा। अब वो स्किल सेट जो है वो Trading से कनेक्टेड है, ठीक है, या फिर Trading से कनेक्टेड नहीं है, वो आपकी पर्सनल चॉइस है। कुछ लोग लाख रुपए जॉब से कमा रहे हैं और बीस हज़ार रुपये उसमें से निकाल करके Trading कर रहे हैं। तो इन चीज़ों को आप लोग ध्यान दो, है ना, सिर्फ एक तरीके से नहीं हो सकता। कुछ लोग Trading के ज़रिए डिफरेंट सोर्स ऑफ अर्निंग कर रहे हैं, कुछ लोग बिना Trading के कर रहे हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा वाइड कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको Trading से करोड़पति बनना है, बिल्कुल बन सकते हो, but not only single स्किल सेट जो Trading है उसके बेस पे नहीं। इस चीज़ को आप लोग हमेशा ध्यान रखना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो एंड करता हूँ मैं वीडियो को। आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोग को Trading, इन्वेस्टमेंट और फाइनेंस में और भी नॉलेज चाहिए तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और जितने भी लोग नए हों Trading में और बिल्कुल कुछ नहीं पता है तो ये प्लेलिस्ट देख लेना, बिगनर ट्रेडर्स के लिए मैंने बनाई है, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आप लोग को। तो गाइस हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. This side the Lost Trader signing out.